नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संचारी और दिल से स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे YouTube channel EH Cooking पर। आज मैं लेकर आई हूं सेमफली यानी broad beans की बहुत ही चटपटी सी झटपट बनने वाली एक रेसिपी, जिसको आप रोटी चावल पराठा किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है सेमफली, इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। दोनों तरफ से हल्का से इसको हम काट लेंगे और साइड में जो नस रहता है वो नस को भी हम हटा देंगे। पहले हम सेम को रेडी कर लेंगे और उसके बाद हमें चाहिए प्याज और टमाटर। तो प्याज को हम पहले चार हिस्सों में काटेंगे और चार हिस्सों में काटने के बाद ना इससे हमें जो लेयर्स है उसको सेपरेट कर लेना है। हम बहुत ही झटपट इसको बना के रेडी कर लेंगे, कोई भी तामझाम नहीं है इसको बनाने के लिए और बहुत ही कम सामानों से आप इसको बना के रेडी कर सकते हो। और जिस तरीके से हमने प्याज को काटा है उसी तरीके से हम टमाटर भी काट लेंगे, लेकिन टमाटर काटने के टाइम ना इसके अंदर जो सीड्स रहते हैं उसको आप अलग कर लीजिए। और टमाटर और प्याज काटने के बाद हम चलेंगे फाइनल स्टेप में। बहुत ही झटपट बन के रेडी हो जाता है दोस्तों। sem ki sabji तो आप कई तरीके से बनाकर खाए होंगे, ट्राई किए होंगे। इस तरह से एक बार बना के देखिएगा, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही झटपट बन के रेडी हो जाता है। अभी पैन गरम करके उसमें मैं डाली हूँ एक बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल और तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसमें हम डाल देंगे सिम। ऊपर से हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और साथ में डाल देंगे चुटकी भर हल्दी पाउडर। बहुत अच्छी तरीके से नमक और हल्दी पाउडर के साथ सिम को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम ढक्कन लगा के सिम को कुक करेंगे। कुक करने के टाइम कवर कर देंगे और इसको मीडियम फ्लेम में हमें कुक करते जाना है जब तक ना सिम बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। दो से तीन मिनट बाद एक बार ढक्कन हटा के मैं सिम को फ्लिप कर दूंगी ताकि नीचे का जो पार्ट है वो भी बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए और फिर से हम इसका ढक्कन लगा देंगे। एक दो बार अलटते पलटते हुए आपको सेम को बहुत अच्छी तरीके से कुक कर लेना है पहले। तो चार से पाँच मिनट टोटल हो चुका है। दोनों तरफ से सेम जो है बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है और नमक डालने से क्या होगा, ये जो सॉफ्ट होने का प्रोसेस है वो जल्द हो जाएगा और जो नमक है वो भी सेम के अंदर तक बहुत अच्छे से चला जाएगा। तो sem fry होने के बाद उसको मैं पैन से निकाल लूँगी और फिर से उसी पैन में थोड़ा सा मैं सरसों का ऑयल फिर से डाल रही हूँ और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें हम डाल देंगे जीरा यानी क्यूमिन सीड्स और साथ में डाल देंगे एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहो तो ग्रेटेड जिंजर और ग्रेटेड लहसुन भी यहाँ पे डाल सकते हो, कोई भी एक डालने से चलेगा। तो ये पेस्ट डालने के बाद आधा मिनट के लिए मैं इसको चला दूंगी और उसके बाद जो कटे हुए प्याज है उसको हम डाल देंगे।
प्याज डालने के बाद प्याज को हमें बहुत अच्छी तरीके से फ्राई नहीं करना है, जस्ट आधा से एक मिनट के लिए हाई फ्लेम में हमें इसे फ्राई कर लेना है ताकि इसका जो क्रंच है वो भी बना रहे और जो प्याज है बहुत सॉफ्ट ना हो जाए। तो प्याज को आधा मिनट के लिए भून लेने के बाद इसमें मैं डाल चुकी हूँ टमाटर। टमाटर और प्याज को एक बार आपस में बहुत अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे और उसके बाद कुछ मसाला हमें इसमें ऐड कर लेना है। तो पहले मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर, साथ में डाल दूँगी एक चम्मच के करीब जीरा पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दूँगी। हल्दी मैं पहले भी डाली थी सेम को फ्राई करने के टाइम, तो थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर। ये तीखा वाला लाल मिर्ची है, आप तीखापन अपने चॉइस के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना। अभी सारी चीज़ों को हमें दो मिनट के लिए बहुत अच्छे तरीके से कुक कर लेना है, वो भी हाई फ्लेम में। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम नहीं कीजिए, हाई फ्लेम में रखते हुए ये प्रोसेस को हमें कंप्लीट कर लेना है। और जब टमाटर हल्का सा सॉफ्ट होने लगे तो कुछ टमाटर को स्पैचुला की मदद से हम मैश कर देंगे। सारे टमाटर को हमें तोड़ना नहीं है, जस्ट कुछ टमाटर को हम ऐसे मैश कर देंगे और फिर से एक बार मिक्स कर देंगे सारी चीज़ों को। तो सब कुछ आपस में बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अभी जो सेम को फ्राई करके रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही झटपट बनता है दोस्तों, इसको एक बार पॉजिटिवली ट्राई कीजिएगा, कोई भी तामझाम नहीं है, बहुत ही झटपट आप इसको बना सकते हो। घर में गेस्ट आने पर आप इसको बना के सर्व कर सकते हो, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो सेम डालने के बाद एक बार सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए फिर से हमें इसको पका लेना है, ताकि सेम में अगर कुछ भी कसर बाकी रह गया हो तो वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो सब्जी बनके बिल्कुल रेडी है। अभी थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और ये सीम की जो सब्जी है बन के बिल्कुल रेडी है। अभी आप इसको रोटी, चावल, पराठा किसी के साथ भी सर्व करो, खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा। पॉजिटिवली इसको एक बार ट्राई कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपना एक्सपीरियंस। तो ऐसे चटपट झटपट बनने वाले रेसिपीज़ मेरे चैनल में ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप लोग चाहो तो विज़िट कर सकते हो। तो इसको हम प्लेट आउट कर देते हैं और ऊपर से हम थोड़ा सा मिर्ची, हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची एंड में डालने से ना इसका जो तीखापन है और भी बढ़ जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। मुझे तीखापन पसंद है तो मैं डाल रही हूँ, आप स्किप भी कर सकते हो। तो ये रेसिपी जो है कैसे लगी आप लोगों को, पसंद आने पर please do subscribe my channel and leave your valuable comments और ये रेसिपी को शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you very much. Stay safe, stay healthy, take care. नमस्ते।